यूपी के बिधान सभा चुनाओ 2022 में होने है समय कम बचा है लिहाजा सियासी सरगर्मिया जोर पकड़ रही है अभी से वादों की बरसात होना सुरू है इनी में सीता पुर्जले की बंद पड़ी दो चीनी मिलों को फिर चलाने का काफी पुराना वादा भी सामिल है छेतिये विधायक सांसत से लेकर मुख मंत्री अखलेश यादों ने भी इनी चलाने के वादे किये पर जीतने के बाद पलट कर नहीं देखा यहीं नहीं यूपी की सत्ता समालने के बाद सीयम योगी ने भी सूबे की सभी बंद चीनी मिलों को पुना चालू करवाने की लेकिन समय गवा है कि आज तक सभी के वादे हवा में हैं ऐसा नहीं कि इन दोनों छेत्रों के लोग खामोस बैठे हों कमलापूर में जहां इसे लेकर नीचे से उपर तक लिखा पड़ी जारी है वहीं महौली में तो यूबा अधिवक्ता विकास दिश्चित ने इसी पर 2012 में धर्णा अंसन किया था और फिर 2016 में पद्यात्रा निकाल कर तद काली महौली विधायक अनूब गुपता के सीतापुर जेल रोड आवास पहुचे थे जिनके कहने पर राजधानी में सची उस्तरिय वारता हुई थी जिसमें विधायक के साथ विकास दिश्चित भ और पूर्व से अद्गरही पड़ी 61 एकर भूमी पर निजी छेत्र का प्लांट लगाने के लिए निविधा आमंतित कर दी जाए किन्त सरकार बदलते ही यह प्रस्ताव ठंडे बस्ते में चला गया विकास दिश्चित एक बार फिर वादा निभाओ चीनी मिल चलाओ के पो में हुई एक खास बातचीत के दौरान सीता पुर्सांसत राजी स्वर्मा ने आई इंडिया से क्या कहा था आपको भी सुनाते हैं देखे उसमें हमने काफी लिखा पड़ी करी तो सरकार यह हमसे कहती रही कि यह प्राइबेट चीनी मिल इसको हम तो डारेट नहीं चालू कर सकते यहाँ पर एक रुईया को यह चीनी मिल रुईया ने लगाई थी और रुईया की कहीं न कहीं बद्नियती रही हमारे किसानों के साथ उन्होंने चीट किया और वह मिल जब मालिक गलत नियत हो जाती है तो फिर वह यूनिट कभी चल नहीं पाती वह यूनिट बंद हो गई अब इसके बाद जब हमारा वह भी पिछले कारिकाल में ही संस्दी छत्रा है इसके पहले हमारा छत्र नहीं था तो हमने इस पर प्रयास किया और करीब दो तीन पार्टियों से हमने बैठक करी दिल्ली में कि ये प्राइविट चीनी मिल है आप लोग इसको खरीद दीजिए तो आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि विगत वर्ष एक पनपालिया जी थे उन्होंने राजस्थ आपके जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि अभी मैंने जो पॉंटी चड़ा के बेटे हैं पॉंटी चड़ा उनसे मैंने मीटिंग करी है बात किया हूं अब उन्होंने ये अफेक्टी स्वेम टेक ओवर कर ली है और इस टाम उसमें काम भी चल रहा है आने वाला जो सत प्रश्यत उम्मीद है कि वाचीनी मिल चल करके हमारे किसानों को राहत देघी और उनसे वारता ँवटा हुई है उसे भी आपको सुनाते हैं पहले दिन से शुरू किये और मैं धन्यवाद देता हूँ आभारी हूँ अपने मुख मंत्री जी का जिन्होंने सबसे पहले महोली चीनी मिल का मुद्धा उठा के और उसको टेकप किया और वो मैं आज पहली बार में केमरे के सामने आप लोगों के सामने में बता रहा हूं कि महोली चीनी मिल सब कुछ बन के तयार है बस केवल और केवल कोट की वजएसे वो मामला रुका है और जैसे ही कोट में प्रयास जारी है जैसे ही वो कोट से निप्टेगा मामला तुरंत महोली की चीनी मिल का शिलान्याश होके और महोली की चीनी मिल शुरू होने जा रहेगी खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया